मरीज अज्ञानतावश हमसे यह प्रश्न पूछते हैं कि सर ACL surgery करने की बायोस्क्रू तकनीक अच्छी है या कि फाइबर टेप इंटरनल ब्रेस? मैं ये लोगों को बताना चाहता हूँ कि ऐसे प्रश्न आपकी नासमझ का परिचय देते हैं, क्योंकि बायोस्क्रू बहुत ही अलग चीज़ है और फाइबर टेप इंटरनल ब्रेस बहुत ही अच्छी चीज़ है। जहाँ तक एडवांस टेक्नोलॉजी की बात है, आज आजकल हम काफ़ी ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजीज़ का प्रयोग करने लगे हैं, जिस तरह की flexible reamer system, stump preservation तकनीक, स्मार्ट तकनीक, fourth generation internal brace, biocomposite या पीक स्क्रू का प्रयोग। तो इस तरह की कई सारी नई एडवांस तकनीक आ गई हैं। जिन लोगों को जानकारी नहीं है वह हमसे आमतौर पर इस तरह के प्रश्न पूछते हैं कि डॉक्टर साहब बायोस्क्रू की तकनीक अच्छी है कि फाइबर टेप इंटरनल ब्रेस की तकनीक।